अगर आप आर्ट एंड क्राफ्ट का काम करते हैं तो आपके पास पोस्टर कलर और acrylic colour तो होंगे ही। बट पोस्टर कलर में क्या होता है कि अगर वो सूख जाते हैं तो हम उसे गर्म पानी या पानी डाल के ठीक कर लेते हैं। बट acrylic colour में ऐसा होता नहीं है। आप एक बार वो सूख जाते हैं तो फिर आप उसे इस्तेमाल नहीं कर सकते। पहले मैंने बहुत सारी चीज़ें ट्राई की, बट अब मुझे मिला है फेविक्रिल का ये मीडियम वन। अब मैं इसे यूज़ कर रही हूँ क्योंकि पहले जितनी भी चीज़ें मैंने यूज़ की उससे कोई फ़ायदा नहीं हुआ है। तो अब मैं फेविक्रिल मीडियम वन का यूज़ कर रही हूँ, फिर देखते हैं क्या रिज़ल्ट होता है acrylic colour को ठीक करने के लिए। पहले मैंने रिमूवर यूज़ किया, उससे भी कुछ नहीं हुआ। थिनर यूज़ कर चुकी हूँ, उससे भी कुछ यूज़ नहीं हुआ। तो उससे तो ये सब ठीक नहीं हुए और फिर इस वजह से मैंने ये लिया है। तो अब फाइनली देखते हैं क्या होता है। अभी मैं इन्हें मिक्स करके इसमें रख दूँगी और फिर कल देखेंगे कि फाइनली वो ठीक होता है कि नहीं होता है। कुछ कलर एक दिन में ठीक हो गए, ये इस तरह से ग्रीन कलर, ब्लू कलर ये सब ठीक हो गए, बट बाकी कलर्स नहीं ठीक हुए। आई थिंक फिर आपको फेविक्रिल का मीडियम टू, मीडियम थ्री यूज़ करना पड़ेगा उन कलर्स के लिए जो काफ़ी लंबे टाइम से सूखे हुए हैं।